अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बैल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आगे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिलता रहे दोस्तों आज की ये इन्फरमेटिव वीडियो बेज़ड है माउंट एवरेस्ट पर इस वीडियो में हम माउंट एवरेस्ट के बारे में डिसकस करने वाले हैं माउंट एवरेस्ट जैसा की आप सभी को पता होगा वर्ल्ड की सबसे उची या टॉलेस्ट माउंटेन पीक है या फिर परवत चोटी है दुनिया में इस से उची कोई और परवत या फिर माउंटेन नहीं है जैसा कि आप इस मेप में देख सकते हैं कि माउंट एवरेस्ट भारत के पड़ोसी देश नेपाल में है नेपाल एक ऐसा देश है जो पूरी तरह से हमाले परवश रंखलाओं के गोद में बसा हुआ है और माउंट एवरेस्ट उन्ही हमाले परवत श्रंकलाओं की एक चोटी का नाम है और ये उसी का एक हिस्सा है और इसे इस दुनिया की च्छद भी कहा जाता है माउंट एवरेश दुनिया की सबसे उची परवच चोटी होने के साथ साथ दुनिया की सबसे खुबसूरत परवच चोटी भी है चाहे साल का कोई सावी महीना हो या दुनिया के दूसरे इसों में गर्मी भी पड़ रही हो लेकिन ये परवच रंकला ये चोटी यानि माउंट एवरेज हमेशा बर्फ से ठकी हुई रहती है अब बात करते हैं कि माउंट एवरेज तक कैसे पहुँचा जाए अगर कोई व्यक्ती भारत का निवासी है और वो दिल्ली में रहता है तो उसे चाहिए और उसके लिए सबसे बेस्ट आप्शन है कि फलाइट से काटमांडू तक पहुचा जाए काटमांडू नेपाल की कैपिटल है और दिल्ली से काटमांडू की फलाइट दूरी या एरियल डिस्टेंस 813 किलो मिटर है काटमांडू पहुचने के बाद बस या फिर प्राइवेट टैक्सी की मदद से दूध कुण्ड नाम की एक जगे पर पहुचना है जिसकी काटमांडू से दूरी 280 किलो मिटर है दूद कुंट पहुँचने के बाद माउंट एवरेस्ट के बेस की दूरी यानि की वो इस्थान जहां से माउंट एवरेस्ट परवत शुरू होता है उसकी दूरी लगबग 25 किलो मिटर रह जाती है इसके बाद माउंट एवरेस्ट की चढ़ाई लगबग शुरू ही हो जाती है इसके बाद लगबग 9 किलोमेटर ऊचा परवत आपके सामने होता है जिस पर चढ़ना हर एक परवतारोही का सपना होता है दोस्तों अगर बात करें माउंट एवरिस्ट की कुल उचाई की तो यह परवत 8849 मीटर उचा है यानि यह लगबग 9 किलो मीटर उचा है इसके शिकर तक पहुँचना आसान काम नहीं है जो लोग इस पर चड़ाई के इरादे से आते हैं और वो पूरी कोशिश करते हैं तो उनको कई हफ़तों लग जाते हैं और कई बार तो अगर मौसम साथ ना दे तो कई महीने भी लग जाते हैं अब बात करते हैं माउंट एवरिस्ट परवत की कुछ खासियतों की जैसे की इसकी उचाई लग बग 8,849 मीटर है ये किस देश में इस्तित है तो ये नेपाल में इस्तित है जो की भारत का पड़ोसी देश है और ये किस परवत शरंखला के अंदर आता है ये आता है हिमाले परवत शरंखलाओं में दोस्तों 1922 से ही लोग माउंट एवरेस्ट पर चड़ने की कोशिश कर रहे थे लेकिन कभी कामयाब नहीं हुए लेकिन पहली बार 1953 में एड्मन हिलेरी और टेंजिंग नोरगे नाम के दो व्यक्तियों ने सफलता पूरवक माउंट एवरेस्ट की चोटी पर अपने कदम रखे और उस वक्त वो 29,035 फीट की उचाई पर थे यह उचाई समुदर तल से 29,035 फूट की उचाई थी यह थी कुछ रोचक जानकारी माउंट एवरेस्ट के बारे में तो फ्रेंड्स आज के लिए बस इतना ही अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आगे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिल सके कि अगर आपको टो जोड़ में अपक्ति ये वीडियो करें ताकि आप के भू आपको बेलापने आपको जोड़िस करें लोपने आपको पक्तिवार आपको प्राली ये रहे हैं झाल झाल